दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको यूरोप का नक्शा समझाने की कोशिश करूंगा, यानी हम यूरोप महाद्वीप को समझने की कोशिश करेंगे। हम ये देखेंगे कि यूरोप महाद्वीप में कौन-कौन से देश हैं, उनकी राजधानियां क्या-क्या है और उसकी स्थिति क्या है। देखिए, आने वाली जो भूगोल की वीडियोस होने वाली हैं, World geography की वीडियो होने वाली हैं, उसके लिए इसे पढ़ना बहुत ज़रूरी है। और आपको पता है कि हम एशिया, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, ओसेनिया, ये सब पूरा कर चुके हैं। तो आज बात आती है यूरोप की, यूरोप महाद्वीप की। देखिए, सबसे पहले हम यूरोप महाद्वीप की भौगोलिक स्थिति समझने की कोशिश करें तो ये मैप है आपके सामने। इस मैप में आप एक प्रधान मध्य, एक प्रधान देशांतर रेखा खींच दो तो आपको पता चलेगा कि ज़्यादातर यूरोप का जो हिस्सा है वो कहाँ है, पूर्वी हिस्से के अंदर आता है। मतलब अधिकांश यूरोप महाद्वीप की जो स्थिति है वो पूर्वी हिस्से के अंदर है। लेकिन अगर आप बात करोगे इस छोटे से हिस्से की, ये है यूनाइटेड किंगडम उर्फ यूके, जहां से आपके ब्रिटिशर्स निकल के आते हैं। ये हिस्सा कहाँ आता है, वेस्ट की तरफ आता है। तो इस हिस्से को स्पेशली आप याद रख सकते हो कि ये वेस्ट की तरफ आता है। ऊपर भी आप देखोगे कि थोड़े बहुत हिस्से जो है वो वेस्ट की तरफ जा रहे हैं, लेकिन आप कह सकते हो कि जो अधिकांश यूरोप है वो कहाँ पे है, वो पूर्वी हिस्से के अंदर आता है। वहीं अगर हम भूमध्य रेखा की बात करें तो ये अर्थ को दो हिस्सों में तोड़ देता है, एक है उत्तरी हिस्सा और एक है दक्षिणी हिस्सा। अब आप बताइए कि यूरोप कहाँ है, उत्तरी हिस्से के अंदर है। तो ज़्यादातर हिस्सा जो है वो उत्तरी हिस्से के अंदर आता है। तो इसकी स्थिति क्या हो जाती है, उत्तर पूर्वी, उत्तर पूर्वी स्थिति हो जाती है यूरोप की। अब अगर आप यूरोप के नक्शे को ऊपर से देखोगे तो आपको पता चलेगा कि यूरोप एक प्रायद्वीप है, पेनिनसुला है। प्रायद्वीप का मतलब क्या होता है, एक ऐसा ज़मीन का टुकड़ा जो तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ हो। ये भी पानी से घिरा है। आप उत्तर की तरफ देखोगे तो आर्कटिक महासागर नजर आएगा, पश्चिम की तरफ देखोगे तो अटलांटिक महासागर नजर आएगा और दक्षिण में आपको भूमध्य सागर, जिसको मेडिटेरियन सी के नाम से भी जाना जाता है, वो नजर आएगा। तो ऊपर है आर्कटिक, पश्चिम में है अटलांटिक और दक्षिण में है भूमध्य सागर। मैं आपको बता दूं कि जो भूमध्य सागर है ये अटलांटिक महासागर से ही जुड़ा हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो तीन तरफ से ये पानी से घिर जाता है, तो पूरा यूरोप एक प्रायद्वीप हो जाता है। सबसे पहले तो इसको याद रख लो, प्रायद्वीप हो जाता है। तो पूरा यूरोप एक प्रायद्वीप हो जाता है। लेकिन इस बड़े से प्रायद्वीप में छोटे-छोटे प्रायद्वीप भी आपको नजर आएंगे। जैसे कि आप उत्तरी यूरोप की तरफ देखो तो आपको यहाँ पे स्वीडन नजर आएगा, नॉर्वे नजर आएगा। ये भी तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ है, एक दो तीन, तो ये भी एक प्रायद्वीप हो जाता है। इसको आप स्कैंडिनेवियाई प्रायद्वीप कहोगे। ये जो देश आपको ऊपर नजर आ रहे हैं स्वीडन, नॉर्वे, ये स्कैंडिनेवियाई देश हैं, तो इसको स्कैंडिनेवियाई प्रायद्वीप कहा जाएगा। वहीं अगर आप थोड़ा नीचे आओगे इस तरफ तो यहाँ पे आपको ब्रिटेन नजर आएगा। जैसा मैंने कहा था यूके, यूनाइटेड किंगडम, ये ब्रिटेन भी जो है तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ है, तो इसका मतलब ये भी एक प्रायद्वीप हो जाता है, ब्रिटेन प्रायद्वीप जिसको आप कहोगे। थोड़ा यहाँ आओगे तो यहाँ पे आपको इबेरियन प्रायद्वीप नजर आएगा। इबेरियन प्रायद्वीप में आपको पुर्तगाल और स्पेन नजर आएंगे, ये भी तीन तरफ से पानी से घिरे हुए हैं।
थोड़ा सा इधर आओगे तो आपको इटली प्रायद्वीप नजर आएगा। इटली प्रायद्वीप भी तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ है। यहाँ पे Italy, San Marino, Vatican City, Monaco, ये सारे देश आते हैं, अभी मैं आपको बताऊंगा। तो ये इटली प्रायद्वीप हो जाता है। इस तरीके से थोड़ा यहाँ आओगे तो यहाँ पे आपको स्लोवेनिया, क्रोएशिया, बेसिना और हर्जेगोविना, ये सारी कंट्रीज नजर आएंगी। तो ये कंट्रीज भी तीन तरफ से पानी से घिरी हुई हैं, तो ये भी एक प्रायद्वीप है, इसको बाल्कन प्रायद्वीप कहा जाएगा। तो हम क्या कर सकते हैं कि पूरे यूरोप को प्रायद्वीपों में तोड़ सकते हैं। उत्तर का प्रायद्वीप अलग हो गया, इसके अलावा इबेरियन प्रायद्वीप अलग हो गया, ब्रिटेन प्रायद्वीप अलग हो गया, इटली प्रायद्वीप, बाल्कन प्रायद्वीप। तो इस तरीके से आपको इजीली याद हो जाएगा। तो सबसे पहले हम स्कैंडिनेवियाई प्रायद्वीप की बात करते हैं, क्योंकि यहाँ पे स्कैंडिनेवियाई देश आते हैं। उत्तरी यूरोप में आपको नजर आएगा। इसमें आपको मेनली स्वीडन, नॉर्वे, ये दो देश नजर आएंगे। इसके अलावा नीचे आपको डेनमार्क नजर आएगा, इधर फिनलैंड नजर आएगा, थोड़ा इधर आओगे तो आपको आइसलैंड नजर आएगा। अब आप ये कहोगे कि आइसलैंड तो अपने आप में एक द्वीप है, इसको आप इसमें क्यों जोड़ रहे हो? सही बात है, नहीं जोड़ना है। मुख्यतः अगर देखा जाए तो स्वीडन और नॉर्वे दो ही देश हैं जो इस प्रायद्वीप में आते हैं, लेकिन चूंकि ये साथ-साथ में है, पास-पास में है, इसीलिए हम इसे इस लिस्ट के अंदर जोड़ सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि स्वीडन, नॉर्वे, फिनलैंड, डेनमार्क और आइसलैंड, ये पांचों देश जो हैं ये स्कैंडिनेवियाई देश हैं। अब आप मुझसे पूछ सकते हो कि ये स्कैंडिनेवियाई देश क्या होते हैं। तो देखो, स्कैंडिनेवियाई देश वो देश हैं जहाँ का इतिहास और संस्कृति काफ़ी ज़्यादा मिलती जुलती है। जैसे कि यहाँ पे समान भाषाएं बोली जाती है, स्वीडिश हो गई, नॉर्वेजियन हो गई, डेनिश हो गई, ये बेसिकली मिलती जुलती भाषाएं हैं और इनकी सामाजिक संरचनाएं और जीवन शैली भी एक जैसी। तो कुल मिला के ये देश एक जैसे हैं और उत्तरी यूरोप में आते हैं, इसलिए इनको स्कैंडिनेवियाई देश कहा जा सकता है। तो एक लिस्ट में आप रख सकते हो पांच देशों को। पहला है स्वीडन, जिसकी राजधानी है स्टॉकहोम, नॉर्वे जिसकी राजधानी है ओस्लो, फिनलैंड है इसकी राजधानी है हेलसिंकी, डेनमार्क की राजधानी है कोपेनहेगन और आइसलैंड की राजधानी है रिक्जेविक। मैं आपको बता दूं कि आइसलैंड में बहुत से सक्रिय ज्वालामुखी पाए जाते हैं, इसके बारे में हम आगे की वीडियोस में ज़रूर पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल याद रखो कि आइसलैंड के अंदर बहुत से सक्रिय ज्वालामुखी पाए जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको फेरो आइलैंड भी नजर आएगा। ये एक डेनिश हिस्सा है, मतलब डेनमार्क का ही हिस्सा माना जाता है, द्वीप है, अलग से देश नहीं है, तो इसको भी आप याद रख लेना। पांच देश हो जाते हैं, स्वीडन, नॉर्वे, फिनलैंड, डेनमार्क और आइसलैंड। अब चलते हैं ब्रिटिशर्स की तरफ, यानी कि ब्रिटेन प्रायद्वीप की तरफ। ब्रिटेन प्रायद्वीप में कई सारे देश आते हैं, जैसे कि स्कॉटलैंड, इंग्लैंड, वेल्स, उत्तरी आयरलैंड। इन सबको जब आप बनाओगे, मिलाओगे, तब बनता है आपका यूनाइटेड किंगडम। ध्यान से समझ लो, चार देश हैं, स्कॉटलैंड, इंग्लैंड, वेल्स और उत्तरी आयरलैंड। मैं आपको बता दूं कि ये चारों देश एक साथ काम करते हैं एक ही सरकार के अंतर्गत, और इन सबको बना के मिलता है यूनाइटेड किंगडम। यूनाइटेड किंगडम की जो राजधानी है वो क्या है? लंदन शहर है, जो कि इंग्लैंड के अंदर हो जाता है। अच्छा, यहाँ पे एक मैं आपको नोट करने वाली बात बता दूं कि ये तो यूनाइटेड किंगडम है। जब आप बात करते हो ग्रेट ब्रिटेन की, तो ग्रेट ब्रिटेन में स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स ये तीन ही देश आते हैं। उत्तरी आयरलैंड ये छोटा सा हिस्सा नहीं आता, तो इसको भी आप याद रख लो। स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स आते हैं आपके ग्रेट ब्रिटेन में, और यूनाइटेड किंगडम में स्कॉटलैंड, इंग्लैंड, वेल्स और उत्तरी आयरलैंड आते हैं। तो ये आपका छठवां देश हो जाता है यूनाइटेड किंगडम। सातवां देश आता है, ये जो बचा हुआ आयरलैंड आपको नजर आ रहा है, इसको कहते हैं Republic of Ireland. Republic of Ireland की जो राजधानी है वो है डबलिन, तो इसे भी आप याद रख लो। तो ये हो जाता है ब्रिटेन प्रायद्वीप। दो प्रायद्वीप पूरे हो जाते हैं, एक स्कैंडिनेवियाई प्रायद्वीप और एक है ब्रिटेन प्रायद्वीप। अब चलते हैं हम इबेरियन प्रायद्वीप या फिर आइबेरियन प्रायद्वीप की तरफ। ये जो प्रायद्वीप है आपको यहाँ नजर आएगा। इस प्रायद्वीप में मुख्यतः पहाड़ी और पर्वतीय क्षेत्र पाए जाते हैं। इंपॉर्टेंट हिस्सा है। यहाँ पे मुख्यतः दो देश हैं, एक है पुर्तगाल और एक है स्पेन, और एक छोटा देश भी यहाँ पे आता है जिसका नाम है अंडोरा। पुर्तगाल की जो राजधानी है वो है लिस्बन, स्पेन की राजधानी है वो मैड्रिड, और अंडोरा की राजधानी है अंडोरा ला वेला। तो ये आठ, नौ और दस नंबर पे देश आते हैं, पुर्तगाल, स्पेन और अंडोरा। तो तीन प्रायद्वीपों में दस देश पूरे हो जाते हैं। ऊपर स्कैंडिनेवियाई देश है, उसके बाद ब्रिटेन प्रायद्वीप है और इधर आइबेरियन प्रायद्वीप है। अब हम चलते हैं इटली की तरफ। इटली भी काफ़ी बड़ा है, या आप देख सकते हो इटली काफ़ी बड़ा हो जाता है। इस इटली प्रायद्वीप में इटली, एक सैन मरीनो नाम का छोटा सा देश, वेटिकन सिटी नाम का छोटा सा देश, मैं आपको बता दूं कि वेटिकन सिटी सबसे छोटा देश है दुनिया के अंदर, और एक आता है मोनाको जो कि छोटा सा देश है। ये सारे देश कहाँ आते हैं? इटली प्रायद्वीप के अंदर आते हैं। तो इटली की राजधानी क्या है? रोम। सैन मरीनो की राजधानी क्या है? San Marino city. Vatican City की राजधानी वेटिकन सिटी है ही, और मोनाको की राजधानी मोनाको है ही। तो ये चारों देश आपके इटली प्रायद्वीप के अंदर आते हैं, इसको आपको याद रखना। मैं आपको बता दूं कि इटली से जस्ट ऊपर दो देश और है जिनको आप एक साथ याद रख सकते हो। एक तो है स्विट्जरलैंड, बहुत ही खूबसूरत जगह है, और एक है फ्रांस, ये भी काफ़ी खूबसूरत जगह है। स्विट्जरलैंड की जो राजधानी है वो है बर्न, और फ्रांस की राजधानी जो है वो है आपकी पेरिस। आपको पता होगा जहाँ पे एफिल टावर बना हुआ है। तो ये दो देश और हो जाते हैं, तो टोटल सोलह देश हो जाते हैं। कितने प्रायद्वीप हो गए? स्कैंडिनेवियाई, ब्रिटेन, आइबेरियन और इटली। तो ये पांच प्रायद्वीप में हो जाते हैं चौदह देश, और दो देश इसके ऊपर हैं स्विट्जरलैंड और फ्रांस, इनको आप याद रख सकते हो। अब हम चलते हैं बाल्कन प्रायद्वीप की तरफ, यानी कि यहाँ पे बाल्कन प्रायद्वीप आपको नजर आएगा। इसके अंदर भी तकरीबन आठ देश आते हैं।
एक आता है स्लोवेनिया, यहाँ पे स्लोवेनिया नज़र आएगा। इसके बाद आपको क्रोएशिया नज़र आएगा। इसके पास में आपको बेसिना और हर्जेगोविना नजर आएगा। बहुत लंबे लंबे नाम है लेकिन काफी महत्वपूर्ण है, तो याद रखो बेसिना और हर्जेगोविना। इसके पास में मॉन्टेनेग्रो है, सर्बिया, कोसोवो, नॉर्थ मैसेडोना और अल्बेनिया नजर आएगा। ये सारे देश जो हैं वो बाल्कन प्रायद्वीप के अंदर आते हैं। स्लोवेनिया, क्रोएशिया, बेसिना और Herzegovina, Montenegro, Serbia, Kosovo, North Macedonia और अल्बेनिया। ये जितने भी नाम हैं ये थोड़े से अटपटे हैं, इसलिए बाल्कन कंट्रीज कहा जाता है इनको। इनकी भी जो संस्कृति है वो एक ही जैसी है। यहाँ पे स्लोवेनिया की राजधानी लुब्लियाना है, क्रोएशिया की राजधानी है जाग्रेब, बेसिना और हर्जेगोविना की राजधानी है साराजेवो और मॉन्टेनेग्रो की राजधानी है पॉडगोरिका, सर्बिया की राजधानी है बेलग्रेड, कोसोवो की राजधानी है प्रिस्टीना, नॉर्थ मैसेडोना की राजधानी है स्कोप्जे और अल्बेनिया की राजधानी है तिरान। मुझे पता है कि इस वक्त ये नाम आपको बहुत ही कठिन लग रहे होंगे, लेकिन बाल्कन कंट्रीज़ के जो नाम हैं वो कई बार प्रैक्टिस करने पे ही याद होते हैं। मैं आपसे कहूँगा कि बाल्कन प्रायद्वीप का हिस्सा बार बार देखिएगा इस वीडियो का, क्योंकि इसको लिखने से ही ये नाम याद होंगे, सीधे सीधे नाम नहीं होंगे, तो इनको लिखना ज़रूरी हो जाता है। अब देखिए बाल्कन कंट्रीज़ के पास और भी कुछ कंट्रीज़ हैं जिनको आप बाल्कन का ही हिस्सा मान सकते हो, जैसे कि यहाँ पे आपको रोमानिया, बुल्गारिया नज़र आएगा, नीचे आपको ग्रीस नज़र आएगा और यहाँ पे टर्की का छोटा सा हिस्सा नज़र आएगा। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि जो टर्की है वो वैसे तो एशिया का हिस्सा माना जाता है, लेकिन इसका थोड़ा हिस्सा यूरोप के अंदर भी आता है। तो जो टर्की की राजधानी है वो अंकारा है, ग्रीस की राजधानी है वो है एथेंस, बुल्गारिया की राजधानी सोफिया है और रोमानिया की जो राजधानी है वो बुखारेस्ट है। तो आप ऐसा कर सकते हो कि ये जो आठ कंट्री आपने बाल्कन कंट्रीज में लिखी हैं, इसके साथ ही चार भी याद कर सकते हो। टर्की तो वैसे ही रह जाएगा याद, टर्की को एक बार के लिए अलग भी कर दो तो ग्रीस, बुल्गारिया और रोमानिया ज़रूर याद रखना। टर्की को एक बार अलग मान के चलो, क्योंकि टर्की क्या है, एशिया के अंदर भी है और यूरोप के अंदर भी है, तो इसकी एक अलग कैटेगरी बन जाएगी। क्योंकि बहुत से ऐसे देश भी हैं जो एशिया के अंदर भी होते हैं और यूरोप के अंदर भी होते हैं, तो टर्की उन्हीं में से एक है। तो आप इन आठ बाल्कन कंट्रीज़ के साथ ये तीन और जोड़ लो तो टोटल ग्यारह बाल्कन देश हो जाते हैं। ठीक है, इसके बाद आपके मध्य के देश बचते हैं। मध्य के देश बोले तो ये बीच वाला पूरा हिस्सा बचता है। अब मध्य के देश बताने से पहले मैं आपको एक कैटेगरी और बता देता हूँ कि वो देश जो एशिया में भी हैं और यूरोप के अंदर भी हैं। तो जो एशिया और यूरोप दोनों के अंदर पाए जाते हैं वो देश कौन-कौन से हैं? Russia, Armenia, Azerbaijan, Cyprus, Georgia, Kazakhstan और माल्टा। ये वो देश हैं जो आपको एशिया में भी मिलेंगे और यूरोप के अंदर भी मिलेंगे। इन्हीं में आप टर्की को भी जोड़ लो। रशिया की जो राजधानी है वो मॉस्को है। अर्मेनिया की राजधानी चेरेवान है। मैं आपको बता दूं कि जो अर्मेनिया है उसका अधिकांश हिस्सा एशिया के अंदर है, पर थोड़ा सा पश्चिमी भाग जो है वो यूरोप के अंदर पाया जाता है।
इसके अलावा अजरबैजान की राजधानी बाकू है, साइप्रस की राजधानी जो है वो निकोसिया है, जॉर्जिया की राजधानी तिब्लिसी है, कजाकिस्तान की राजधानी जो है वो नूर सुल्तान है और माल्टा उसकी राजधानी वालेटा है। अब आप मुझसे कह सकते हो कि माल्टा को मैंने कैसे कह दिया कि ये यूरोप का हिस्सा है, तो मैं आपको बता दूं कि माल्टा एक द्वीपीय देश है। माल्टा की जो स्थिति है वो असल में भूमध्य सागर के अंदर है, भूमध्य सागर में है तो इसका वैसे तो ये अफ्रीका के ज़्यादा करीब है, लेकिन इस पे जो प्रभाव है वो यूरोप का है, इसलिए माल्टा को अलग से आप याद कर सकते हो। तो ये माल्टा भी यूरोप का हिस्सा ही मान लिया जाएगा एक तरीके से। तो ये वो देश हैं जो एशिया में भी पाए जाते हैं और यूरोप के अंदर भी पाए जाते हैं। मध्य में तकरीबन पंद्रह देश और बचते हैं, जिसमें आता है Estonia, Latvia, Lithuania, Belarus, Ukraine, Moldova, Poland, Germany, Hungary, Slovakia, check Republic, Austria, Liechtenstein, Luxembourg, Belgium और नीदरलैंड। इनको ठीक से याद कर लो, इसमें से कुछ नाम तो बहुत ही फेमस है, जैसे कि पोलैंड, जर्मनी, हंगरी, स्लोवाकिया, इनके बारे में बताने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही फेमस है। आप कह सकते हो कि यही है एक्चुअल यूरोप। अच्छा, एस्टोनिया की राजधानी जो है वो तिल्लीन है, लातविया की राजधानी रीगा है, लिथुआनिया की राजधानी विल्नियस है, बेलारूस की राजधानी मिन्स्क है, यूक्रेन की राजधानी कीव है। कीव का नाम तो अभी बहुत ज़्यादा छाया हुआ है क्योंकि आपको पता है यहाँ पे अभी भी वॉर चल रहा है। इसके अलावा माल्डोवा की राजधानी किशिनो है, पोलैंड की राजधानी वारसो है, जर्मनी की बर्लिन, हंगरी की बुडापेस्ट, स्लोवाकिया की ब्रातिस्लावा, चेक रिपब्लिक की प्राग, ऑस्ट्रिया की वियना, लाइचेंस्टीन जो कि दुनिया का छठा सबसे छोटा देश है जो कि मध्य यूरोप में पाया जाता है, उसकी राजधानी है वादुज, लग्जमबर्ग की लग्जमबर्ग शहर, बेल्जियम की ब्रुसेल्स और नीदरलैंड की एम्स्टर्डम हो जाती है। तो ये वो है मध्य का यूरोप, जिसको आप कह सकते हो मध्य यूरोप, काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है। तो इस तरीके से तकरीबन 50 से इक्यावन कंट्रीज़ हो जाती हैं, 50 से इक्यावन देश हो जाते हैं जो यूरोप का हिस्सा माने जाते हैं। मैं आपको बता दूं कि इसमें से बहुत से देश अभी भी विवादास्पद हैं, वो इसलिए क्योंकि अभी भी इस पे बहस चल रही है कि इनमें से कौन से देश जो हैं वो यूरोप में आएंगे और कौन से एशिया के अंदर आएंगे। तो फिलहाल आप इन कंट्रीज़ को याद कर लो और अपनी तरफ से नक्शे को भरने की कोशिश करो। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित रही होगी। अगर इस वीडियो के अंदर आपको कोई भी क्वेरी आती है या फिर दिक्कत आती है तो आप हमें कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। See you in the next one.